हेलो मेरा नाम डॉक्टर आरिफ रजा आहमद है मैं सर्जिकल गैस्ट्रेंटोलोजिस्ट यानके सुपरस्पशाली के हस्पिटल कलगुरगे से हैं आज हम बात करेंगे लैप्रोस्कोपी सर्जरी के बारे में जिसे हम दुर्बीन से करने वाले सर्जरी या की होल सर्जरी भी कहते हैं फर्स्ट अपॉल हम इसके बारे में जानेंगे कि यह लैप्रोस्कोपी सर्जरी क्या है कहां पर की जाती है और इसके फाइदे क्या है लाप्रोस्कोपी सर्जरी युज्वली छोटे-छोटे होल से 1 cm है लेस देन 1 cm होल से इंस्टुमेंट और क्यामरा के दुआरा टीवी में देखते हुए ये सर्जरी केर करते हैं ये सर्जरी हमारे पेट में अपनिक्स के लिए गॉल गर्डर सर्जरी के लिए और हर्मिया सर्जरी के लिए और बड़ी अतड़ी छोटी अतड़िया के मालूमात जानकारी के लिए भी किया जाता है और आज कल कैंसर के भी सर्जरी में कौरफार्म किये जाते हैं इसके फायदे कंपेर्ट टू ओपन सर्जरी से हम चेरा या काट लगा के करते हैं इसके फाइदे बहुत ही अच्छे हैं उससे compare करेंगे तो सबसे बड़ा फाइदा है pain कम रहेगा जैसे चीरा लगाने से टाके जाधा लगेंगे patient को pain जाधा होगा इसमें तीन छोटे-छोटे hole रहते हैं जिससे pain बहुत कम रहेगा दूसरा advantage है blood loss compared to open surgery बहुत कम होता है क्योंकि camera हमको बहुत अच्छे दरीयके से दिखाता है कि blood results को जिससे हम उसको bleeding से रुका सकते हैं तीसरा फाइदा है इसकी recovery बहुत fast होती है जैसे कि हम बताए कि pain बहुत कम रहेगा काटने लगेगा या चीरा नहीं लगेगा तो patient चल फिरता रहेगा जल्दी as soon as possible surgery के बाद और patient को infections कम रहेंगे lung infection तो pain कम रहेगा तो recovery भी fast रहेगी और discharge भी जल्दी हो जाएगा फूर यह है कि patient as soon as possible अपनी routine activity में जल्दी लग जाएगा याने काम घर के काम होने दो या office को resume होने दो यह सुप हो जाएगा पांच्वाँ फैदा यह है कि इसे long term में हर्मया याने काट लगाने से हर्मया के chances बढ़ जाते हैं लाप्रोस्कोपी या Durbin से करने वाले surgeries में हर्मया का incidence बहुती कम है आखरी में बहुत सारे लोगों को यह misunderstanding है कि लाप्रोस्कोपी या Durbin से करने वाले surgeries बहुती incomplete होते हैं compared to open surgery से ऐसा यह बिल्कुल खलत है हालांके Durbin से बहुत सामने और नज़्दीक से अच्छे से दिखता है तो इसमें completeness अब surgery बहुत अच्छा होगा compared to open surgery सो मैं बुजारिश करता हूँ सारे लोगों के जो भी surgery जिससे हम लाप्रोस्कोपी में कर सकते हैं वो उसका फाइदा उठाएं और उसकी जानकारी के लिए हमसे राप्ता करें